महींदरगड में होगा सीम का जन्समवाद कारेकरम 24, 25 और 26 मई को जन्समवाद कारेकरम में सीम शुरकत करेंगे परुशिक्षामत्री रामिलाव शर्मा ने जानकारी दी सभी स्थब दिवीजन में विविन गाओं का द्वारा करेंगे सीम लोगों के समस्याओं को भी सीम अनुहलाल सुनेंगे तो बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं लोगों की समस्याओं को भी सीम अनुहलाल सुनेंगे तो काफी खास से रहने वाला है कि मंद्री श्री मनूर लाल जी महंदरगर्ड तीन दिन करवे तीन दिन का उनका परवास है जैसे जन्समवाद यात्रा उनकी चल रही है यही गाओं में रात विश्राम करेंगे भारतिय जन्ता पार्टी महंदरगर्ड में बड़ी पार्टी है और इसी खबर पर अधिक जनकारी के सासमवाद अता सुशिल शर्मा हमारे साथ जुड़ चुके हैं अब यही जन्समवाद महंदरगर्ड में भी होने वाला है महंदरगर्ड में इस जन्समवाद को लेकर इस समय क्या कुछ देखा जा रहा है चाहे बात राजनेतिक तौर पर की जाए या फिर बात की जाए जनिता के पॉइंट अप फ्यू से जी दिप से का मैं बताना चाहूंगा कि मुख्य मंतरी का 24, 25 और 26 तारीकों महंदरगर्ड जिले के अंदर कारिकरम रहेगा वो जिस साल पूर शिक्षा मंतरी प्रोफेसर राम बिलाश शर्मा ने अपने निवास्थान पर एक प्रेस कांफरेंस आये जित कर इस बात की जानकारी दी उन्होंने बताया कि तीन दिन का प्रवाज जो है मुख्य मंतरी का वो महंदरगर्ड जिले के अंदर रहेगा इसके अंदर वो महंदरगर्ड विधान सभा के अंदर 26 तारीक को आएंगे और उन्होंने तीन गाओं के अंदर कारिकरम रखे हैं तबसे पहले सतनाली के अंदर उन्होंने कारिकरम रखा है उतके बाद नांगड शुरूई के अंदर कारिकरम रखा है और तीसरा बवानिया गाहों के अंदर उन्होंने कारिकरम रखा है इन कारिकरम को यह इन गाहों के अंदर करने के लिए इस पूरा प्रशाशन पूरी तरीके से जुटा हुआ है मुख्यमंत्री के इसकारेकरम को लेकर यहां तयारे मुझूते बीज़िपे के स्थान ने नेता वे पूरी मेनद करते नजरा आए झाल